ओम उशन हवै वाजश्रवसः सर्ववेदसं ददौ तस्य Nachiketa नाम पुत्र आस। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो मंत्र है यह कठोपनिषद की प्रथम वल्ली के प्रथम अध्याय का प्रथम मंत्र है और आज के वीडियो में हम इसे गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो ये कहता है ओम उशन हवई अर्थात ओम कामना से निश्चित ही, वाजश्रवसः अर्थात वाजश्रवस ने, सर्ववेदसं ददौ अर्थात सारे ज्ञान के साथ दिया, तस्य अर्थात उसका निश्चित ही, नचिकेता नाम पुत्र आस अर्थात नचिकेता नाम का पुत्र था। तो यहाँ पर इस प्रथम मंत्र में जो कठोपनिषद की पृष्ठभूमि है उसके विषय में बताया जा रहा है कि कामना से निश्चित ही वाजश्रवस ने सारे ज्ञान के साथ में दान किया और उसका नचिकेता नाम का एक पुत्र था। तो यहाँ पर जो बात हमें ध्यान देनी है वह कामना से दान देने की बात भी यहाँ पर है कि वाजश्रवस जो हैं उन्होंने कामना के साथ में दान दिया। तो ये जो यहाँ पर बोला जा रहा है कि कामना के साथ में दान दिया, इसको हमें समझना है। देखिए, दान जो होता है वह किसी कामना के साथ में नहीं दिया जाना चाहिए। यदि दान को आप किसी कामना के साथ में दे रहे हैं तो वह दान फिर दान नहीं है वास्तव में, फिर तो वह व्यापार है, क्योंकि आप जो दान दे रहे हैं उसके प्रति आप कुछ कामना करते हैं। तो ये जो दान है इससे आपकी जो कामना है वह दृढ़ होगी। दान हम क्यों देते हैं? वास्तव में दान देने के पीछे जो उद्देश्य होता है वह अपनी कामना को क्षीण करने का होता है। किंतु यदि आप दान देते हैं और ये आशा करते हैं कि मुझे इस दान के प्रति कुछ प्राप्त हो, तो फिर आपकी जो कामना है वह थोड़ी ना क्षीण हुई, उस स्थिति में तो आपकी कामना और प्रबल हो गई। तो जब लोग कुछ भी दान करते हैं और ये कामना करते हैं कि इसके प्रति मुझे कुछ प्राप्त हो, तो वास्तव में वह फिर दान नहीं है। और हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि जो दान हम देते हैं वह ऐसा होना चाहिए जो कि हमें प्रिय हो। वास्तव में हमें जीवन में क्या चाहिए? हमें जीवन में त्याग विकसित करने की आवश्यकता होती है कि हम यहाँ पर जो भौतिक वस्तुएं हैं उनकी कामना ना करें, हमें भौतिक सुख की कामना ना हो, इन कामनाओं से हम मुक्त हो जाएं। यदि हम इन कामनाओं से मुक्त हो जाएंगे तो उस स्थिति में हम फिर ईश्वर को प्राप्त कर सकेंगे, हम दिव्यता की ओर अग्रसर हो सकेंगे।
तो इसलिए दान का महत्व है कि आपके भीतर त्याग उत्पन्न हो, कि आपकी आसक्ति जिन वस्तुओं से है आप उनको दान कर दें, आप उनको त्याग दें इस प्रकार से कि आपका यदि धन में आपकी आसक्ति है तो यदि आप धन दान करते हैं तो उससे आपकी जो आसक्ति है धन में वह क्षीण होगी। यदि आप में काम वासना है तो यदि आप काम वासना को त्यागना चाहते हैं तो आप उस स्थिति में ये बोलेंगे कि मैं अपनी काम वासना को ही त्याग रहा हूँ, तो वो जो त्याग है वह भी वास्तव में एक प्रकार का दान ही है, क्योंकि आप अपने ऊपर एक नियंत्रण लेकर के आ रहे हैं कि मैं अपनी काम वासना को नियंत्रण में लाऊंगा, तो वो भी एक प्रकार का दान ही है। या यदि आपका अपने पुत्र में, आपके परिवार में, आपके राष्ट्र में आसक्ति है और यदि आप उस आसक्ति को त्याग देते हैं तो वह एक प्रकार का दान है। वह आपने ईश्वर के लिए दान कर दिया कि मैं ईश्वर की ओर प्रगति करना चाहता हूँ, इसलिए मैं इन सभी आसक्तियों को अब त्याग रहा हूँ, तो वो वास्तव में दान होता है। किंतु यदि आप जो है कुछ दान देते हैं ये सोच करके कि अच्छा चलो मैं यहाँ इस मंदिर में जो है सौ रुपये चढ़ा दूंगा और इससे मुझे नौकरी मिल जाएगी, या मैं भगवान को प्रसन्न करने के लिए कुछ करूँगा ताकि भगवान जो है वह मुझे धन प्रदान कर दें या मेरा घर बनवा दें, इस प्रकार की बात करते हैं। या मान लीजिए आप दान केवल इसलिए देते हैं कि भाई मेरा जो जीवन है वह कुशल मंगल रहे, बस इसीलिए आप दान देते हैं कि मैं दान देता हूँ ताकि मेरे जीवन में जो है सब कुछ कुशल मंगल रहे, इस प्रकार से यदि आप दान दे रहे हैं तो फिर वह वास्तव में दान नहीं है। वह तो फिर आप कहेंगे कि एक व्यापार हो गया कि आप जो है कहें कि ईश्वर हो मैं ये दे रहा हूँ तुझे तो इसके बदले में मुझे ये दे, वो वास्तव में दान नहीं है। तो यहाँ पर सबसे पहले मंत्र में जो कहा गया है वह यही कहा गया है कि वाजश्रवस ने जब दिया तो उसने कामना से दिया, सब कुछ जानते हुए भी। यानी वाजश्रवस को यहाँ पे बताया जा रहा है कि वह कोई वह एक ब्राह्मण है या वह ज्ञानी है, वह वेदों के ज्ञानी है, और वेदों के ज्ञानी होने पर भी उन्होंने जो है कामना से दान किया। तो ये भी बात हमें ध्यान रखनी चाहिए कि देखिए वेदों का पाठ कर लेने से ऐसा नहीं होता है कि आप केवल शास्त्रों का पाठ कर लें तो आप में जो है ये कामना जो है ये क्षीण हो जाएगी। अर्थात कई बार ये होता है कि हम स्वयं को भुलावा कर दे देते हैं। हम वैसे तो ये कहते हैं कि हम सब कुछ त्याग रहे हैं, हम सब कुछ दान दे रहे हैं, किंतु भीतर ही भीतर में जो है हमारे भीतर कामना होती है कि नहीं हमें इसके इसके प्रति कुछ प्राप्त हो। तो कई बार बड़े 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 ज्ञानी जो होते हैं वह भी दान तो करते हैं, किंतु वो भी केवल दिखावा ही होता है। बाहरी रूप से तो वह कहते हैं कि मैंने सब त्याग दिया, किंतु भीतर ही भीतर यदि देखा जाए तो वह त्याग नहीं हुआ होता है। उसके लिए भी वास्तव में जो है यह इच्छा शक्ति से दान देना और बिना कामना के दान देना एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रक्रिया होती है कि व्यक्ति ये सोचे कि अच्छा भले ही मेरे भीतर वो कामना भी यदि है तो मुझे वो ना प्राप्त हो, इस प्रकार से भी यदि व्यक्ति बोल दे। मान लीजिए कि कोई जो है वह केवल ही चाहता है कि मेरा जीवन कुशल रहे और उसके लेकर के वो दान दे रहा है, तो मन में उसको एक संकल्प भी बनाना चाहिए कि मैं ये दान जो दे रहा हूँ वह केवल दे रहा हूँ, इसमें मुझे कोई भी इसमें इसके प्रति मुझे कोई कामना नहीं है और मुझे कुछ ना मिले इससे, इस प्रकार से दान होना चाहिए। तब तो वो जो दान होता है वह व्यक्ति के लिए कल्याणकारी होता है, अन्यथा दान जो होता है वह कल्याणकारी नहीं होता, क्योंकि वो आसक्ति तो आपकी बढ़ती ही जाएगी ना। फिर आपने मान लीजिए दान दिया और आपने कहा कि मुझे पुत्र प्राप्त हो, तो आपकी तो पुत्र में आसक्ति और बढ़ी ही, फिर उससे उससे आपकी पुत्र में जो कामना थी वह और बढ़ी ही है, वह कम थोड़ी हुई है। आप बोले कि मुझे बहुत सारा धन मिल जाए यदि मैं दान करता हूँ, या मेरा घर बन जाए, तो आपकी तो घर में और आसक्ति बढ़ी उसको लेकर के, तो वो दान किस काम का हुआ? दान तो उल्टा पड़ गया आप पे। तो उसको लेकर के यहाँ पर इस पहले मंत्र में कहा गया है। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस मंत्र को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।